हाई फ्रेंड्स क्या आप क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं और अगर आप क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं तो आप जानते होंगे कि डैकवर्थ लुईस नियम क्या है क्रिकेट में कई बार मौसम में परिवर्तन होने की वज़ा से सारे के सारे नियम बदल जाते हैं और स्कोर की कैलकुलेशन करने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट होता है खेलने वाली टीम के साथ नियम को ध्यान में रखते हुए ये कैलकुलेट किया जाता है कि उनको अब जीतने के लिए कितने स्कोर बनाने होंगे इसी तरह वर्ष 2020 में व्यापारिक और सामाजिक परिष्टितियां बदल चुकी है और ये परिष्टिती केवल भारत की नहीं है बलगे पूरे विश्व की अर्थ व्यवस्थाएं आर्थिक संकट में आ चुकी है इसलिए ये समझना बहुत जरूरी है कि आने वाला समय स्ट्रगल फॉर सर्वाइवल होने वाला है इसका मतलब अपने आपको स्वस्थ, सुरक्षित और financially secure करने के लिए बहुत अधिक प्रयास करना पड़ेगा उस्तो आर्थिक मंदी के कारण हजारों लाखों लोग अपनी नौकरियों से हाथ दो बैठेंगे मतलब बेरोजगार हो जाएंगे और जो लोग नौकरियों में बचेंगे भी उन पर भी आर्थिक मंदी का प्रभाव जरूर होगा क्योंकि काम का बड़न बढ़ जाएगा, अनुपातिक वेतन कम होगा और सेलरी 20% से लेकर 50% तक घट जाएगी जिसका सिधा प्रभाव उनकी आर्थिक स्तिती पर होने वाला है ऐसे में स्मॉल बिजनस ओनर और स्मॉल इंडस्ट्रीज को आर्थिक संकट छेलना पड़ेगा क्योंकि अनुपातिक रूप में उनका उत्पादन कम हो जाएगा मतलब उनका प्रोडेक्शन घट जाएगा लेकिन कॉस्ट अब प्रोडेक्शन तेजी से बढ़ती रहेगी लेबर कम होने की वज़ा से लेबर की कॉस्ट भी बढ़ जाएगी जिससे उसकी वज़ा से उनका cost of production जादा होगा और sale घटने की वज़ा से operating cost वो bear नहीं कर पाएंगे जिसकी वज़ा से या तो business में loss होगा या profit ratio बहुत कम हो जाएगा जैसे की raw material मुश्किल से मिलने के साथ साथ महंगा मिलेगा और महंगा मिलने की वज़ा से cost of production जादा होगी और cost of production जादा होने की वज़ा से ratio of profit घट जाएगा and the next labor cost अनेक औध्योगिक राज्यों से skilled और unskilled labor का plan हो जाने के कारण labor बहुत मुश्किल से मिलेगी और ना केवल मुश्किल से मिलेगी बलकि जो labor मिलेगी भी वो अनुपातिक रूप में महंगी होगी जिसकी वज़ा से cost of production बढ़ेगी lack of liquidity, working capital and cash flow in business कम होने के कारण sales कम, production कम, cost fixed plus variable बढ़ जाने के कारण profit कम होगा और profit कम होने के साथ साथ market से पैसा recover करना भी मुश्किल होगा क्योंकि market में cash flow नहीं होगा इसलिए जिस व्यपार के पास working capital जितनी short होगी वो उतने कम समय में दंप तोड़ देगा ऐसी अवस्था में समझना बहुत ज़रूरी है किन सभी समस्याओं का समाधान क्या है एक industrialist और businessman होने के नाते ये मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं आपको बताऊं कि व्यपार में और अपने काम में कौन सी साबधानिया बरतनी है केवल और केवल अनिवारे कारें के लिए ही पैसे को खर्च करें परिस्तिती कितनी गंभीर होगी और कब तक रहेगी कुछ नहीं कहा जा सकता and the next utilize your all unutilized resources as much as you can मतलब आपके जितनी भी resource unutilized रह गए हैं उनका पूर्ण रूप से इस्तिमाल करें ताकि आप अपनी cost of production और sales की cost को घटा पाएं और अपने business को लंबे समय तक survival पर रख पाएं next use zero cost और low cost marketing strategy ऐसी strategy का इस्तिमाल करें जहांपर या तो आपकी marketing की cost zero हो और यदि हो भी तो बहुत nominal हो digital platform का जरूर इस्तिमाल करें क्योंकि digital marketing के जरिए आप केवल भारत वर्ष में नहीं बलकि पूरे विश्व में बहुत nominal cost में और यदि आप effort करें तो खुद अपने business को advertise और market कर सकते हैं cost of marketing कम होने की वज़ा से भी आपका profit बढ़ जाएगा साथी साथ बेरोजगारी की समस्य देश में बढ़ेगी ऐसे में incentive based marketing executives को appoint करें ताकि वो लोग based on production, based on sales target, based on leads आपके साथ काम कर सकें to generate good lead out of the market, call your all existing customers और clients अपने सभी पुराने customers को और clients को regular follow करें उनसे references लें, उनसे leads लें और उनके references के आधार पर अपनी sales को convert करने के लिए निरंतर प्रयास करें हमेंसे बहुत सारे लोग बहुत लंबे समय से marketing पर और sales promotion पर बहुत अधिक पैसा खर्च करते आ रहे हैं, उस समय में आपने जितनी भी leads generate की थी, जितना भी data आपके पास था, उस data को reuse करें उन पर calling करें, bulk SMS करें, bulk mail करें, उनसे बातचीत करें और उस unutilized data में से बहुत अधिक sales grab करने का निरंतर प्रयास करें small scale industry and small business owner को इन 5 नियुमों का अनुकरण अपने बिजनस में निरंतर करना चाहिए और जो परिस्थिती समय चल रही है, इसमें अपने आपको सुरक्षित रखने के लिए अपने cash को hold रखें और अपने व्यापार को निरंतर progress की और ले कर जाएं comfort zone से बाहर आएं, जब आप comfort zone से बाहर आएंगे तो आप वो अतरिक्त प्रयास कर पाएंगे जिससे आप अपने business में maximum समय तक struggle for survival करते रहेंगे और जब समय बेतर होगा तो हम सब उस struggle की वज़़े से व्यापार में एक नया मुकाम हासिल करेंगे मैं डॉक्टर अमित महिश्वरी आपके सुनरे बविश्य की कामना करता हूँ जै हिंद जै भारत